कहते हैं कि संघर्ष ही आपको बल्वान बनाता है हम सब बिना संघर्ष के कुछ भी नहीं है अगर हमारी जिंदगी में संघर्ष नहीं होगा तो हम एक मजबूत और एक ताकत वारा या एक सक्सिस्कुल इंसान नहीं बन पाएंगे कुछ भी बनने के लिए इस जिंदगी में संगर्स से ही गुजरना पड़ेगा क्योंकि संगर्स ही हम सब को बलवान बनाता है एक स्ट्रमे की बात एक आदमी कहीं से बाहर जा रहा था और राश्त में उसने एक तितली को देखा जो अभी अपने अंडे से बाहर आने का प्रयास कर रही थi वहां आदमी नहीं बैट गये और इस दिश को देखने लगा घंटों बीद गए वह तितली अंडे से उस छोटे से च्षेव से बाहर आने के लिए मिहनत कर रही थी संघर्ष कर रही थी लेकिन कुछ नमें बाद ऐसा लगने लगा उस आदमी को कि साय तितली अंडे के अंदर फस गई है और अंडे का छेद इतना ज़्यादा छोटा है जिसकी वज़ादे इस तितली को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है और बहुत ज़्यादा जिससे वह तितली आसानी से तो बाहर आ गई लेकिन अंडे से तितली बाहर आने के बाद वह तितली उड़ नहीं पाई उसका पूरा सरी फूल गया उसके पंक सूख गये उस आदमी ने सोचा साय थोड़ी देर इंदजार करने के बाद यह तितली स्वेम उड़ जाएगी लेकिन इसा नहीं हुआ उसके पंक जो है उसके सरीर से चिपक गये थे जिसकी वज़ा से पंक खुल नहीं रहे थे और कुछ त्याम बाद उस तितली की वही पर मिर्टू हो जा दिया इस आदमी के अंदर इतना दयालो पूर धेर दे होने के बाजोद भी वह नहीं समझ सका कि तितली उस अंडे से निकलने में जो संघर्ज करना पड़ रहा था वही संघर्ज उसे जिंदगे में उरने के लिए बना रहा था भगवान ने उस रास्ते को संघर्ज पूर बनाया था जिसकी वज़ा से वह इस दुनिया में सुरच्छित रूप से आई अपने करती है भुर्आल दिर ही दिरे उन फंको को खोलता है लेकिन इस आदमी दे ने उस तितली की मदद की इसने सोचा कि सायथ तितली को बहुत जबा दर्द हो रहा है, उसमें उस संगर्स को हटा दिया, तितली बिचारी मर गई, तितली को भले ही मदद मिल गई, पर उस मदद का क्या फायदा, जो उसे उड़ने के लिए उसके पंख को ही तोड़ दिया, तितली नहीं उड़ पाई और कुछ ताइम बा लड़ो उस से, तुम जिस दिन जंग जीतोगे, उसी दिन तुम्हारी सची सफलता होगी, अपना कीमती समय देने के लिए आप सब का बहुत बहुत धन्वाद